तो जी अभी मैं हमारे भाजपा के प्रवक्ता हमारे चौहान साहब साहब के साथ में बैठा हूँ। एक विषय जो था वो अलग हो गया, अब दूसरा विषय पर आता हूँ, वो है राजनीतिक। राजनीतिक हरियाणा की किधर जा रही है, क्या हो रहा है क्या नहीं, उस पर हम विषय बात कर लेते हैं और सभी पार्टियों के बारे में बात कर लेते हैं। कितना मजा आएगा, खींचतान होगी कि नहीं होगी पता नहीं। भाई जी प्रणाम।
प्रणाम जी।
अ, सर, राजनीति के बारे में आपका क्या विचार है? ग्रंथ अकादमी के बारे में हमने बहुत बात की।
देखिए, चुनाव का मौसम है और हरियाणा का राजनीतिक तापमान वो आप देख रहे हैं कि रोज एक आध दो डिग्री बढ़ जाता है।
जी। जी। बढ़ रहा बढ़ जाता है।
तो चुनाव में रोचकता, चुनाव में गरमाइश हर दिन आ ही रही है।
हाँ, वो वो जो जो तापमान बढ़ा है मैंने खट्टर साहब में भी देखा है सर वो।
देखिए, जब तापमान बढ़ता है वो सब तरफ बढ़ता है, तो ये तो सहज स्वाभाविक बात है, मैंने पहले ही कहा है, तापमान बढ़ रहा है और इस अंदाज में बढ़ रहा है जगदीप भाई कि हमने लोकसभा चुनाव के बाद एक नारा दिया था, माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा था अब की बार पिचहत्तर पार।
जी। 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 जी।
लोग हमको कह रहे हैं डट जो भाई, पिचहत्तर नहीं आप अस्सी से भी पार जा सकते हैं। ये आम जन का, आम हरियाणवी के मन की बात मैं आपको कह रहा हूँ।
जी।
गांव-गांव हम लोग घूमते हैं, हमारे प्रतिपक्षियों के प्राण कहना मतलब सांस निकल रहे हैं या सांड चढ़ रहे हैं, इस, दो तरह से इस बात को कह सकते हैं।
जी। जी। जी।
और भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ वो पिछले आ, कुछ सप्ताह में, पिछले कुछ महीने में, या यूं कहिए कि लोकसभा चुनाव पे हम उसको जहां चरम पर लेकर गए थे उस चरम से भी दो कदम आगे आज मैं महसूस करता हूं, बहुत ईमानदारी से।
मैं एक आम जनता हूं, आप पॉलिटिशियन हैं, इस विषय पे मैं थोड़ा सा आपसे बात करना चाहता हूं।
साहब बिल्कुल करिए।
जन आशीर्वाद रैली चली, उससे पहले पचहत्तर पार का कहीं ना कहीं सार्थक मुझे लगता था, पर्सनली मुझे लगता था कि भाई हाँ पचहत्तर पार आ जाएंगी भाजपा की सीट।
हम्म। जी बिल्कुल कहिए आप, हाँ। हाँ।
जैसे ही जन आशीर्वाद रैली शुरू हुई, जिस मंत्री से हमने मिलना चाहा, जिस एमएलए से हमने मिलना चाहा, जिस एमपी से मिलना चाहा, उसने एक बात कही, भाई इबे ना बोलो, इबे तो खट्टर साहब की रैली है, उसके बारे में बात करेंगे।
हम्म। हाँ। हम्म।
रैली उधर चल रही है, काम हमें उधर है, लेकिन हमें जवाब ये मिलता भाई खट्टर साहब की रैली है, हम बिजी बहुत हैं। आम जनता के काम वहां रुके, पहली बात, पहली बात।
हम्म हम्म।
दूसरी बात, जब वो रैली पूरे क्षेत्र में गुजरी, कहीं पर गर्दन काटने की बात सामने आई, वो रूमर था या जो भी था, कहीं पर किसी ने आत्मदाह करने की कोशिश की, और तो और जाम इतने लंबे के लंबे लगे, जनता इतनी त्रस्त हुई वहां पर सारा प्रोग्राम।
जी। यहाँ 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 मैं आपको रोकूंगा।
जी।
या जब आप त्रस्त कह रहे हो तो मुझे यूं लगता है आप पूर्वाग्रह ग्रस्त होकर कह रहे हो। मेरा ये कहना है, हम मुख्यमंत्री जी ने जन आशीर्वाद यात्रा निकाली।
जी। एक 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 आखिरी लाइन और कह देता हूं।
जी।
जिस दिन ये रैली खत्म हुई आठ तारीख को, आठ तारीख के बाद मुझे पर्सनली ये लगता है कि ग्राफ कहीं ना कहीं शायद डाउन हो गया या विरोधी ज्यादा उजागर हो गए।
हम्म। ना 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 बाबा ना, मैं दावे के साथ कहता हूं, मुख्यमंत्री जी जन आशीर्वाद यात्रा पर इसलिए निकले थे इस लक्ष्य के साथ निकले थे।
वो आशीर्वाद देने या लेने?
नहीं साहब, लेने निकले थे।
अच्छा जी।
किसी को भ्रम हो सकता है, कोई विरोधी कुछ उलझुल बात कर सकता है, लेकिन हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर जी हरियाणा की मिट्टी को कालका में नमन करके हरियाणा के लोगों का आशीर्वाद लेने निकले थे और लेकर लौटे।
ओके। जी। जी।
बहुत लंबी यात्रा, लाखों लोग उनकी यात्रा में उमड़े, जिन्होंने उनको शायद कभी देखा भी ना हो, उस वो लोग आए, घंटों घंटों इंतजार करके हरियाणा के उस मुख्यमंत्री को लोगों ने आशीर्वाद दिया जिन्होंने हरियाणा में राजकाज की संस्कृति में बदलाव कर दिया, जिन्होंने मेरिट का बोलबाला इस प्रदेश में बहाल किया, जिन्होंने जाति पाति की राजनीति को परास्त किया, जिन्होंने क्षेत्रवाद को निपटा दिया और जिन्होंने वो जो उनसे खानदानी लोग नहीं क्या करते ना, हरियाणा की राजनीति तो दो ढाई खानदाना में दो, दो तीन कुणबिया में सिमट रही है।
जी। जी।
इन हरियाणा की राजनीति को सच्चे अर्थों में कुणबों की चार दीवारी के से निकाल के, चार कुणबों की कैद से निकाल के साधारण आदमी के दरवाजे पर उसकी पहुंच में हरियाणा की राजनीति को ला करके रख दिया।
जी।
छोटी मोटी घटनाएं, आपने दो घटनाओं का जिक्र किया, आप ये बताएं लाखों की संख्या में जगदीप भाई, जगदीप भाई कई लाख लोग मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रमों में सुबह से लेकर के शाम तक शामिल हुए, पुष्प वर्षा की, कभी मुख्यमंत्री जी पुष्प वर्षा करते आए, कहीं लोग पुष्प वर्षा करते दिखाई दिए।
मतलब मैं उन दो घटनाओं के समय था, बाकी तो
छिटपुट घटनाएं कहीं भी ऐसी हो सकती हैं जो आपको अच्छी ना लगे, मुझे खराब लगे।
जी।
कोई व्यक्ति कोई यात्रा के सामने आकर के वो आत्मदाह कर लेता, उसके लिए मुख्यमंत्री को उत्तरदायी नहीं ठहराया जा सकता। मुख्यमंत्री जी को एक घटना जिसका आपने गला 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 हाँ
मुख्यमंत्री के पास हम नहीं जा सकते, लेकिन कोई आदमी आत्मदाह जरूर कर सकता है जी।
साहब सुनिए सुनिए, मुख्यमंत्री के पास आत्मदाह नहीं किया, मैं कह रहा हूं मुख्यमंत्री जी के पास कौन नहीं जा सकता। सारे देश के मीडिया ने यात्रा के दौरान एक के बाद एक मुख्यमंत्री जी से बात की। एक व्यवस्था होती है ना, उसके तहत ही बात होती है।
जी।
सब तरह के मीडिया के मित्र, चाहे सोशल मीडिया वाले हों, चाहे मेन स्ट्रीम मीडिया के हों, चाहे प्रिंट के हों, मुख्यमंत्री जी ने हर स्तर पर उनसे बात की।
जी।
जहां तक बात है यात्रा के दौरान किसी को, किसी ने अपने आक्रोश को इस तरह से प्रकट किया या उसके प्राण चले गए, दुखद है, एक भी व्यक्ति के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन उसके लिए मुख्यमंत्री को आ, आ, की पूरी यात्रा पर प्रश्न करना ये सही नहीं है, तर्कसंगत नहीं है। दूसरी बात, जो एक घटना आपने गला काटने वाली का जिक्र किया, उस घटना पर खूब चर्चा हुई, हमारे विरोधियों ने उसको अपने अंदाज में प्रस्तुत किया।
जी। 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 जी।
मुख्यमंत्री जी ने सीधे, कोई छिपे नहीं कहीं, कहीं किसी तर्क के पीछे भी छिपने की कोशिश नहीं की। उन्होंने कहा गुस्सा आ गया, कुछ ऐसा हो रहा था जो हमारी परंपरा नहीं है, और यह भी कहा, आप देखिए मेरे मुख्यमंत्री की, हमारे नेता की समझबूझ और स्पष्टता को देखिए जगदीप भाई, उन्होंने कहा गुस्सा आया, ये सच है, गुस्सा नहीं आना चाहिए था, ना आता तो अच्छा था।
जी। जी। जी।
तो इसके बाद कुछ बचता थोड़ी है। लोगों ने जमकर के मुख्यमंत्री जी को आशीर्वाद दिया है। हमारा ग्राफ जन आशीर्वाद यात्रा के बाद बढ़ा ही है, उसके घटने या रुकने का प्रश्न ही पैदा नहीं होता। ये मेरी मेरी समझ कहती है।
कुछ लोगों का ये भी कहना है कि भाई पचहत्तर पार पचहत्तर पार पचहत्तर पार, अब ग्राफ घट गया, कुछ आप कह रहे हैं बढ़ गया। कहीं ना कहीं जेजेपी का कमज़ोर होना, इनेलो का हो सकता है कमज़ोर होना, हो सकता है कांग्रेस का कमज़ोर होना, ये कहीं ना कहीं एक हरियाणा के मुख्यमंत्री में घमंड तो नहीं पैदा कर देगा?
हरियाणा के मुख्यमंत्री बहुत साधारण बैकग्राउंड से आते हैं।
बिल्कुल आते हैं जी, कोई शक नहीं है।
हरियाणा के मुख्यमंत्री का जीवन तपस्वी का जीवन है।
जी।
घर बार छोड़ करके, अविवाहित रह करके प्रदेश, राष्ट्र, संगठन की सेवा करने का व्रत जिस व्यक्ति ने लिया हो, वो घमंडी हो ही नहीं सकता।
जी।
हाँ, जिनको उस मुख्यमंत्री के आने से, जिनके घरों पे घन छा गए हों, जिनके, जिनकी दुकानदारी बंद हो गई हो, वो उस मुख्यमंत्री को आ, आ, उसको मुख्यमंत्री के खिलाफ सवाल उठाने के लिए कुछ भी जुमले घड़ लें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
जी। जी। जी।
मुख्यमंत्री जी नितांत विनम्र व्यक्ति हैं और अपने अपने व्यवहार से उन्होंने हमेशा उस विनम्रता का परिचय दिया है।
जी।
लेकिन एक बात देखिए, कहीं पर भी व्यवस्था बनाना तो बहुत आवश्यक होता है ना।
जी।
मैं या आप विनम्र हैं, आप विनम्र हैं आप प्रभु।
जी। जी।
आज आप विनम्रता से एक राज परिवार के राजकुमार से सवाल कर रहे थे रैली में, कैथल में। आप में विनम्रता की कमी थी क्या?
ना जी।
आपके शब्दों में, सवाल में विनम्रता थी, शालीनता थी, उधर घमंड था। आपकी विनम्रता को क्या आपकी कमजोरी मान लिया जाए? जहाँ पर ऐसा होता है, वहाँ जहाँ कहीं नियम टूटता है तो नियम को बनाए रखने के लिए हल्की फुल्की सख्ती वो आवश्यक होती है। आपने नहीं दिखाई, ये आपकी कति महानता है या अति महानता है। वरना सुनिए मित्र, मैं उस पेशे से आता हूँ जिस पेशे के आसपास आप भी मंडराते हैं। मैंने करीब करीब एक दशक से ज्यादा मुख्य धारा की पत्रकारिता की है। मैंने इन लोगों को भी, इन लोगों का भी सामना किया है जिसके पुत्र से आप मिलकर के आज आ पा रहे हो। सवाल पूछने के मीडिया के अधिकार पर इस तरह भड़कना, यह सहन करने योग्य नहीं था। आप कर गए, आपकी हिम्मत है साहब।
तो भाई थोड़ा सा आँख में कुछ फंस गया था। आ, सर कुछ कह रहे थे आप?
मैं ये कह रहा था कि कभी-कभी कोई भी व्यक्ति, चाहे कोई भी हो, कोई भी माने, चाहे राजनेता हो, चाहे पॉलिटिशियन हो, चाहे पत्रकार हो, चाहे कोई और हो, शक्तिमंत व्यक्ति हो, अगर वो गलती करता है तो उसको रोकना टोकना जरूरी हो जाता है।
जी।
मैं निजी तौर पर इस पक्ष में हूँ।
मैं एक पत्रकार नहीं हूँ, मैं एक ब्लॉगर हूँ और किसी के बारे में भी कुछ भी कहने में मेरे में हिम्मत है। मैं खट्टर साहब ने मेरे को बुलाया, मैं खट्टर साहब के पास गया वहाँ पर और <clears throat> जब उन्होंने खिड़की में से हाथ निकाला हेलो करने के लिए, मैं सौभाग्यशाली, मैं हाइट ऊंची थी, अदरवाइज तो मैं आशीर्वाद ले लेता, हाथ मैं टच करना चाहता था भाई खट्टर साहब हैं।
जी।
लेकिन डर है इस बात का, इतना कुछ वर्चस्व मिलने के बाद आम जनता जो उनको पसंद करती है, उनको कहीं ना कहीं लोगों के मन में इस बात का डर पैदा कहीं हो तो ना जाए कि भी कभी खट्टर में घमंड आ जावे दोबारा इलेक्शन जीतने के बाद।
देखो जी, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, मनोहर लाल जी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की प्रचारक परंपरा से निकले हुए व्यक्ति हैं और वो परंपरा उन सन्यासियों की परंपरा है जो केवल भगवान ही धारण करते, वरना सन्यासी हैं।
जी। जी।
केवल केसर केसरिया बाणा नहीं पहनते, वरना सन्यास के सारे काम सन्यास के अनुसार जैसा जीवन जीते हैं, उस परंपरा से निकला हुआ व्यक्ति साधारणतया हम ये मान के चलते हैं कि वो घमंडी कभी हो नहीं सकता।
जी।
फिर भी मनुष्य है, कोई भी यूं कह देगा भाई मानस में कमी तो आ सके।
जी। जी।
हम प्रार्थना करते हैं, मैं आपके सामने बैठ करके परमपिता परमात्मा से प्रार्थना करता हूं कि मेरे मुख्यमंत्री के भीतर गलती से भी कभी वो कितनी भी बड़ी ताकत बन जाए आने वाले समय में, ऐसी कोई बुराई कभी परमात्मा पनपने मत देना।
जी। मैं किसी पढ़े लिखे बहुत सारे लोग थे, बहुत ज़्यादा एजुकेटेड थे, उनमें दिमाग था, बवंडर था दिमाग का, दिमाग की ग्रंथियाँ इतनी ज़्यादा विकसित थी। मैं उनके पास बैठा था, ज्ञान लेता रहता हूँ, पूछता रहता हूँ भाई आगे फ्यूचर क्या होगा खट्टर साहब का, मोदी जी का, क्या कुछ वो प्लान कर रहे हैं। आज उनमें से कुछ लोगों का एक कहना था, शायद वो पता नहीं वो कितना सही मेरा कहना है या कितना गलत है, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ उनके प्रश्न मैं आपसे जानना चाहता हूँ।
जी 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 जी।
आज देश को ज़रूरत है मोदी जी की, आज हरियाणा को ज़रूरत है खट्टर साहब की, लेकिन एक समय था कौन से देश के, जैसे हिटलर है, एक समय था बोनापार्ट का, एक समय था नेपोलियन का, नेपोलियन बोनापार्ट का, देश को ज़रूरत थी उनकी, लेकिन उनमें कहीं ना कहीं ईगो आ गया, उनका अंत ज़्यादा सा अच्छा रहा नहीं।
हम्म।
क्या इन बातों में सिमिलरिटी है कुछ इस बारे में?
कुछ लोग, कुछ लोगों को जब मैं मैं तो मैं तो ऐसा है, आ ऐसा सुनो मेरी बात, मैं ये समझता हूँ जगदीप भाई कि जब हमारे विरोधियों को हमारे खिलाफ कहने के लिए कुछ नहीं मिलता
अब मेरे को इनके बारे में ज़्यादा पता नहीं, तो उन्होंने कहा इनका भी कुछ ऐसा अंत होगा, इस बारे में क्या कुछ कहना है सर? जी। जी सर।
तब वो इस तरह की भाषा बोलते हैं। भाई साहब, जो व्यक्ति इत, इतना कुछ प्राप्त होने के बावजूद कोमल हृदयी है, जो गरीब व्यक्ति की सोचता है, जो अंत्योदय की बात करता है, आज पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की जयंती है, जो ये कहते थे कि आखिरी आदमी झोंपड़ी आड़ा, जी बिल्कुल ताऊ देवीलाल जी की भी जयंती है, वो भी गरीब आदमी की सोचते थे, कितने खेत में हेलीकॉप्टर तार दिया करते, हम उनके बारे में सुनते हैं ऐसा।
जी। जी। आज ताऊ देवीलाल जी की भी जय। जी। जी जी।
तो जो मनोहर लाल खट्टर अंतिम व्यक्ति की चिंता करने वाले हैं, उनके बारे में कि उनमें इस तरह की बुराई आ जाएगी, वही सोच सकता है जिसके भीतर बुराई भरी पड़ी है। आदमी के भीतर नकारात्मकता भरी हो तो उसको सारी दुनिया नकारात्मक दिखाई देती है।
जी।
आदमी की पहचान किस चीज़ से होती है? उसके व्यवहार से होती है, उसके कर्मों से होती है।
जी। जी।
मनोहर जी हों या मोदी जी, उन्होंने आज तक वही किया है जो हम और आप चाहते हैं। वही करा है कि नहीं?
जो हमारे बेनिफिशियल हो।
हम नहीं नहीं नहीं, हम वो आमतौर पे हम सब अच्छी चीज़ें चाहते हैं।
जी।
हम ये चाहते हैं हिंदुस्तान का मान सम्मान बढ़ना चाहिए सारी दुनिया में।
जी।
मोदी जी वही कर रहे हैं।
हाउडी मोदी।
हम हम गजब ढा दिया।
बिल्कुल जी।
मतलब ईसा मानस ह्यूस्टन में जाके भी इसी कसूती रैली गाड़ दे और दुनिया की सबसे बड़ी ताकत का मुखिया वो खड़े होकर के हाथ जोड़ के हाथ बाँध के सुने।
जी।
ये ऐवें ही नहीं होता, यूँ ही नहीं हो जाता, ये उनके तप के कारण हुआ है, उनकी तपस्या और साधना के कारण हुआ है। तो ऐसे व्यक्तियों के बारे में ऐसी नकारात्मक बात कोई छोटी सोच वाला ही कर सकता है। हमको विश्वास है कि उन ये वो शख्सियत हैं, चाहे मनोहर हो चाहे नमोहर हो, जिनकी जिनको अपनी अपना लक्ष्य, अपनी मंजिल साफ दिखाई देती है और उनकी मंजिल अपने बालका की राजनीति पक्का करना नहीं है।
जी।
ठीक हरियाणा में जितने, चाहे भूपेंद्र सिंह हुड्डा हो, चाहे चौधरी देवीलाल का कुणबा, चाहे पाटम पाछे भी हो, इनकी राजनीति का केंद्र के है।
जी। जी।
हुड्डा की सारी राजनीति दीपेंद्र को इस्टेब्लिश करने के लिए लगी हुई है, खानदानी राजनीति पर है। ये परिवार क्यों लड़ रहा है? राजनीतिक वर्चस्व के लिए।
जी।
मनोहर लाल जी हों या मोदी जी हों, ये किसी परिवार, अपने परिवार की राजनीति के लिए या उनके वर्चस्व के लिए या उनको तकड़ा करने के लिए नहीं लड़ रहे। ये मेरे और आपके यानी पूरे हिंदुस्तान की ताकत के लिए, प्रदेश की ताकत बढ़ाने के लिए लड़ रहे हैं। आपको हाउडी मोदी का वो डायलॉग पता नहीं आपने ध्यान से सुना कि नहीं?
कौन सा?
उन्होंने कहा, मिस्टर प्रेसिडेंट, आपने मुझे 2000 जब पिछली बार गए थे मोदी जी वहाँ, 17 में गए थे शायद, कि आपने उस समय मेरी पिछली विजिट पे अपनी फैमिली से मिलवाया था, अपने परिवार से मिलवाया था।
जी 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 जी। जी। आज मैंने मेरी
और वो जब अपने परिवार की बात करते हैं, ट्रंप के परिवार की बात करते हैं, तो ये कहा था ट्रंप की पत्नी, ट्रंप की बिटिया या उनके परिवार के लोगों।
जी। जी।
नरेंद्र मोदी ये कहते हैं वहाँ खड़े होकर के, ह्यूस्टन में गरजते हैं उस स्टेडियम में कि आज मैं अपने परिवार से मिलवा रहा हूँ।
जी।
और अपने परिवार की जब बात करते हैं तो वो पचास हज़ार हिंदुस्तानी मूल के लोग भी हैं और वो करोड़ों हिंदुस्तानी भी है जो उस समय उसको देख रहे हैं।
जी।
तो जिस आदमी का परिवार इतना बड़ा हो, जो गुरु गोविंद सिंह की परंपरा पे चलता हो, जो कहता हो चार मुए तो क्या भया जीवित कई हजार, ये सारा देश अपना है, तो उनके बारे में छोटा नहीं सोचना चाहिए।
वसुधैव कुटुंबकम।
वसुधैव कुटुंबकम, उससे भी आगे की बात है।
जी।
तो ऐसी कोई बुराई हरियाणा का कोई खतरा मन में तो लगता नहीं।
अच्छा जी।
हाँ
राष्ट्र के बारे में बात होगी, इंटरनेशनल लेवल पे बात होगी, स्टेट लेवल पे बात होगी, अब हम असंध में आ जाए सर।
जी।
असंध की तैयारियाँ कैसी चल?
असंध देखिए, असंध आप बिल्कुल कहते ही मुझे वहाँ ले गए जो मेरा सीधे सीधे राजनीतिक रूप से कर्म क्षेत्र है।
जी।
असंध में मेरी तैयारी तो पूरी है।
मेरी तैयारी पूरी होने का अर्थ है कि मेरी पार्टी, मेरा संगठन अगर मुझे वहाँ से निर्वाचन, निर्वाचित प्रतिनिधि होने का अहोभाग्य सौभाग्य प्रदान करता है तो मैं और मेरे साथी, मेरे पार्टी और संगठन के वहाँ के स्थानीय कार्यकर्ता पूरी तैयारी में हैं कि उस चुनौती को स्वीकार करेंगे और जितने मतों के अंतर से हमारे वर्तमान विधायक जीत करके विधानसभा में पहुंचे थे, उससे कम से कम 10 गुना जीत का अंतर असंध का उस सूरत में रहने वाला है।
हाँ जी। जी। जी।
लेकिन लड़े कौन, ये निर्णय करने वाला मैं कोई नहीं हूं।
जी।
मुझे वहां नुमाइंदा होना है या नहीं होना है, प्रत्याशी मुझे बनाया जाता है नहीं बनाया जाता है, ये तय करना मेरे संगठन का कार्य है।
भीतर की बात, मेरे बिरयानी कौन डायलॉग मारा करे, भीतर की बात, भीतर की बात आप तक पूछ लूं मैं।
भीतर की पूछ लो। हम्म। हाँ।
शुरू में अभी हफ्ता पहले ये कहा जा रहा था कि भाई हर विधानसभा से नब्बे की नब्बे विधानसभा, हर विधानसभा से आठ आठ दस दस नाम लोगों के कलेक्ट कर लिए हैं।
हम्म। हम्म।
अब आजकल मैं ये कह रहा भाई हर विधानसभा से सबके नाम हटा के दो दो नाम रह गए, तो उन दो नामों में अपना नाम है कि नहीं?
हम्म। मैं इस बात का ऐलान कैसे कर सकता हूँ? <laughs> इतना मुश्किल सवाल नहीं पूछा करते। आप मुझसे इससे बड़े-बड़े प्रश्न पूछ लीजिए, लेकिन ये, ये फिर मेरे कार्यक्षेत्र से बाहर की बात है। मुझे ये लगता है, मेरे, मेरी अंतरात्मा ये कहती है जगदीप भाई कि इस बार मुझे मौका मिलने वाला है, लेकिन
हाँ जी, हाँ जी। आपको अभी तक कहीं का प्रभारी तो नहीं बनाया गया ना?
नहीं, मुझ, मैं
<laughs> बच रहे हो अभी।
नहीं, ऐसा भी कोई नियम नहीं है कि जो प्रभारी बन के वो चुनाव नहीं लड़ सकते।
नहीं, मतलब एक, एक स्टेज तो क्लियर होगी, शुक्र है प्रभारी नहीं बना।
लेकिन ये निर्णय संगठन ने करना है।
हम्म।
हमारे पास असंध समेत हर विधानसभा क्षेत्र में कई कई कार्यकर्ता ऐसे हैं जिनमें से जिसको मैदान में उतार देंगे पार ले जाएगा नैया को।
अच्छा, लास्ट क्वेश्चन सर, रोजगार की बात को मैं छोड़ देता हूँ, पानी, सड़क, परिवहन, शिक्षा, स्वास्थ्य है, इन सब चीजों को मैं छोड़ देता हूँ।
हम्म।
इनसे अलग आप क्या इनोवेटिव करके दिखाएंगे असंध में अगर टिकट मिल जाती है?
देखिए, सड़क, स्वास्थ्य, रोजगार, जो जो आपने कह दिए, उसमें हम जिस दिशा में बढ़ रहे हैं वो हम बढ़ ही रहे हैं, वो पूरे प्रदेश में हो रहा है।
जी। हाँ जी।
असंध के लिहाज से जो मेरे मन में है, असंध और मैं इसको करनाल जिले पर भी यूं कहिए कि सुपर इम्पोज करने जैसी बात है कि पूरे जिले में हम कर सकते हैं।
जी। जी।
एक बड़ा काम मेरे मन में, और मैं आज पहली बार नहीं कह रहा हूँ, लगातार कहता आया हूँ कि किसी ज़माने में अपना हरियाणा भी देसी गाय का बड़ा ठिकाना हुआ करता था।
जी। जी। जी।
आज जब आप अपने गांव में और मेरे गांव में जाते हैं और खड़े होकर गांव में नहीं पूछ लो भाई देसी गाय कौन कौन ले रहा है, तो कम से कम करनाल जिले की हालत यह है कि छोटे गांव ऐसे भी पा सकें जड़ा पांच चार गाय गाय मिलेंगी देसी।
हम्म। हम्म।
देसी गाय का पालन पोषण हो गया बंद। उसका कारण है कि जो विदेशी नस्ल की गायें आई, एनडीआरआई ने खास तौर पे दूध का उत्पादन बढ़ाने के लिए विदेशी नस्ल की एचएफ और दूसरी नस्लों को यहाँ पर प्रमोट किया, बढ़ावा दिया।
जी। जी।
ज़्यादा दूध के चक्कर में हम उनकी तरफ बढ़ गए और धीरे-धीरे जो हमारी परंपरागत देसी नस्ल की अमृत जैसा दूध देने वाली गायें थी, वो सोना साहब सच में सोना है, वो गायें गायब होनी शुरू हो गई।
जिनमें सोना भी पाया जाता है। सही बात है। जी।
उसके कारण अपने इलाके में बड़ा भारी संकट खड़ा हुआ है।
जी।
मेरी दिली तमन्ना है कि हम नई सरकार जब हमारी बने तो हम पूरे प्रदेश में तो काम कर ही रहे हैं, असंध और आसपास के क्षेत्र को हम एक बार फिर से देसी गऊ के पालन संरक्षण संवर्धन का केंद्र बनाएँ। A two milk, A two protein वाला दूध, सारी दुनिया उसको मानने लगी है कि वो बहुत सारी मॉडर्न लाइफ में आने वाली बीमारियाँ, हार्ट अटैक से लेके और दूसरी बहुत सारी शुगर भी हो सकती है, कई सारी बीमारियों को दूर करने वाला है।
ji. जी। जी।
अगर आप ए टू दूध पीते हो, जिस दूध में ए टू प्रोटीन हो, तो वो बहुत सारी बीमारियों को होने नहीं देता आपके गात में।
जी।
और यह मैं नहीं कह रहा, शास्त्र भी नहीं कहते इस भाषा में।
तो ये बिज़नेस हो जाएगा।
नहीं साहब सुन तो लीजिए, बिजनेस पर आऊंगा ना मैं।
जी।
ये आज वैज्ञानिक कहने लग गए कि ए टू दूध पियोगे तो बीमारियों से दूर रहोगे, स्वस्थ रहोगे।
जी। जी।
तो हमारी, हमारा सपना ये है कि करनाल जिले का असंध का किसान वो वापस देसी गऊ का पालन शुरू करे और देसी गऊ के दूध की प्रॉपर मार्केटिंग हो, ताकि मुझे ये विश्वास है कि आज देसी गऊ का दूध शायद वो तीस बत्तीस रुपए के लीटर बिकता होगा।
जी। जी।
हम, मुझे विश्वास है कायदे से उसकी तैयारी की जाए तो मेरे इलाके के किसान का वो दूध सौ रुपये लीटर से ज़्यादा में बिक सकता है। हम उस दिशा में काम करेंगे। एक काम ये है, स्कूलों को मॉडल बनाने का एक सपना है। आपने सुना होगा भी ये चंडीगढ़ के मॉडल स्कूल है ना, जो सरकारी स्कूल हैं, चंडीगढ़ के मॉडल स्कूलों में दाखिले खातर लट्ठम लट्ठा हुआ है, देसी बोलूं खैड़ माचा है।
जी। जी। जी।
तो हरियाणा के सरकारी स्कूलों में क्यों नहीं खैड़ माचती? ये सवाल है कि नहीं? अगर चंडीगढ़ के, चंडीगढ़ के स्कूल, हम, मैं, मैं नहीं कर ही रही है सरकार, नहीं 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 नहीं, हमारी सरकार ने उस दिशा में कदम बढ़ाए हैं।
तो सरकार सरकार को आइडिया क्यों नहीं देते आप? मतलब या हम यूँ सोचते हैं टिकट में नहीं मिलेगी तो दूँगा नहीं तो कौन दूँगा। जी।
मैं ये कह रहा हूं कि कभी-कभी आइडिया देना एक बात होती है, आइडिया दुनिया के पास हो सकते हैं, लेकिन आप स्वयं उस आइडिया को अमल में लाकर छोटे रूप में दिखा तो दुनिया उसको फॉलो करती है।
जी। जी।
चंडीगढ़ के स्कूल अगर वो मॉडल हो सकते हैं, आदर्श हो सकते हैं, आकर्षण का केंद्र हो सकते हैं, कॉन्वेंट स्कूलों को कंपटीशन दे सकते हैं, तो हमारे कुछ सरकारी स्कूल इस तरह के क्यों नहीं हो सकते और सब सरकारी स्कूल ऐसे क्यों नहीं हो सकते जिनमें दाखिले के लिए होड़ मचे। हम आने वाले समय में कोशिश करेंगे कि अपने इलाके के विद्यालयों को उस स्तर पर लेकर जाएं। असंभव लगता है गाय का पुनर्जीवन, देसी गाय का फिर से खड़े हो जाना भी मुश्किल लगता है, स्कूलों का मॉडल हो जाना भी मुश्किल लगता है।
गौ माता के बारे में, गौ माता के बारे में सोच लिया जी, खग्गड़ के बारे में भी सोच लो जी कि मैं कि रोड एक्सीडेंट तो उन पे ज़्यादा।
हम असंभव करेंगे। खागड़ भी उसका उसका हिस्सा है, उसका उसका हिस्सा है। जब आप गौ संरक्षण के लिए, गौ पालन के लिए काम करेंगे, जो नंदी है, नंदी की भी व्यवस्था हो, उस पर भी सरकार पहले से चिंतित है।
जी। जी।
आने वाले समय में और कारगर उपाय लेकर के हम आएंगे। आप जींद से आते हो, जींद में मन दिखा ज़्यादा समस्या है, और जिला में भी है, इलाज बांधांगे, सकारात्मक सदुपयोग इस पशुधन का हो
बेरोजगार आदमी दे दो ना भाई, दो सौ रुपये खागड़ उठा के तुम धर दो, फटाफट धर देंगे ना, फिर भी खागड़ अंड है जी।
तो देते ही है ना, दे, देते हैं ना।
हम तीन चार आदमी हम हरते दे दो, हम लोग हम सारे खगड़ा निपटा हुआ है एक दिन में।
कहीं वो दीर्घ निपटाओ निपटाओ मतलब क्या करोगे, कड़े ले जाओगे।
मतलब वो जो नंद जो नंदीशाला उठा छोड़ देंगे।
हाँ, यही तो है। अभी निपटाने के लिए
हाँ जी।
जिस जो निपटाने शब्द आपने जिस संदर्भ में प्रयोग किया कि एक सड़क से उठा करके नंदीशाला में ले जाओ, ये काम बहुत सारे जिलों में हमने सफलतापूर्वक किया है।
नंदीशाला, हाँ जी। जी।
फिर लोग छोड़ करके चले जाते हैं और बहुत सारे स्थानों पर गौशालाओं या नंदीशालाओं की स्थिति ये है कि इतनी नंदियां गाँव में हो गई कि वहां पर जगह नहीं है।
जी।
तो अभी ये जो गैप्स हैं, इन गैप्स को फिलअप करने की ज़रूरत है।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म।
आप तो ये जो काम कर रहे हो ना, ये सुथरा कर रहे हो, बढ़िया कर रहे हो, कोई कड़वा बोल रहा है, भारा बोल रहा है, उससे चिंतित नहीं होना।
हाँ जी। जी।
आप अपना काम करते रहिए। नंदी और गौ सेवा, इसका काम सरकार और समाज, समाज के दूसरे सब लोग जिसमें आप भी शामिल हो, पार्ट ऑफ it होने के कारण से, वो हम बेहतर ढंग से आने वाले समय में करने वाले हैं।
जी। जी। आम जनता को संदेश सर,
आम जनता को मैं,
असंध को, असंध पे ही फोकस करेंगे सर।
असंध को मैं असंध के मित्रों से सबसे ये कहूंगा आपके माध्यम से कि वे इस बार बेहतर, पहले से बेहतर ढंग से अपने प्रत्याशी का चयन करें।
जी। जी।
बेहतर उम्मीदवार भारतीय जनता पार्टी देगी, इसके लिए पार्टी का नेतृत्व से हम सब लोग अनुरोध कर ही रहे हैं।
जी।
हम सब मिलकर जाति समुदाय की भावना से ऊपर उठकर असंध को बेहतरीन असंध बनाने की दिशा में काम करें। ये चुनाव के दौरान भी रहना चाहिए। और चुनाव में कुछ लोग, प्रत्याशी कौन होगा ये दो चार दिन के लिए यूं कहिए कि अभी पार्टी नेतृत्व के मन में, मस्तिष्क में है।
जी। जी।
जो भी प्रत्याशी हो, चुनाव के दौरान जातिवाद फैलाने की बहुत कोशिशें होंगी।
जी।
जातियों के की लाइंस पर समाज को तोड़कर माहौल खराब करने की कोशिश होगी।
जी।
सरकार के अच्छे कार्यों को गलत तथ्यों के आधार पर सोशल मीडिया का दुरुपयोग करके गलत चित्र खींच करके भ्रमित करने की कोशिशें भी होंगी।
जी। जी।
चुनाव के दौरान चौकन्ने रहना है। सोशल मीडिया पर भी, जिसका पार्ट आप भी हो, सोशल मीडिया पे भी कोई बात आवे तो उस पर प्रतिक्रिया करने से पहले हर असंधवासी पहले दिमाग लगावे, सोचे समझे, फिर फैसला करें।
जी। जी।
ऐसा स्वभाव हमको बनाना पड़ेगा, वरना कुछ लोग अपनी राजनीतिक दुकान चलाने के लिए वो समाज का माहौल खराब करने की कोशिश और साजिश कर सकते हैं।
Thank you sir, thank you, thank you.
जी, शुक्रिया आपका।
तो भाई बहुत सारी बातें आप समझ गए होंगे और असंध का मैं फिर से दोबारा आऊँगा और असंध के लोगों से फिर से मिलूँगा और असंध के बारे में हमारे बड़े भाई साहब की क्या राय है मैं कमेंट बॉक्स में जानना चाहूँगा और फिर मैं तगड़े क्वेश्चन के लिए फिर मिलांगे भाई। धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय।